हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। मित्रों, बहुत अच्छी न्यूज़ आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ आर्मी स्कूल में बम्पर वैकेंसी की, और यह ऑल इंडिया रिक्रूटमेंट है आर्मी स्कूल्स की। जैसे आपके केंद्रीय विद्यालय संगठन होते हैं, नवोदय विद्यालय होते हैं, डी ट्रिपल एस भी होता है, वैसे आर्मी स्कूल होते हैं, एयरफोर्स स्कूल होते हैं। तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है। और अभी डी ट्रिपल एस बी की वैकेंसी आई है जिसमें बीएड वाले अभ्यर्थी काफ़ी परेशान दिख रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। तो उनके लिए ये बहुत अच्छी वैकेंसी है, उनके लिए खुशखबरी है जो मैं आप लोगों के समक्ष पेश करना चाहता हूँ। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत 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 ज़्यादा पसंद आएगी। सारी डिटेलिंग बात करेंगे इस भर्ती के बारे में कि कब से आवेदन करना है, कितनी फ़ीस लगेगी, टीजीटी, पीजीटी, पीआरटी सबकी वैकेंसी है, तो बीएड वाले के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा डीएलएड, बीटीसी जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पूरे ऑल इंडिया के रिक्रूटमेंट है। कौन कौन से जगह आपके आर्मी स्कूल्स हैं, कौन कौन से जगह एग्जामिनेशन सेंटर्स होंगे, ये सारी चीज़ों की चर्चा इस एक वीडियो में करूँगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत पेशेंसफुली वीडियो देखिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये सीरीज़ मैं आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ ताकि अगर एकमात्र एक भी व्यक्ति अगर इस वीडियो से सफल होता है, उससे उसने शिक्षण योग्यता प्राप्त करके अपनी नियुक्ति प्राप्त करता है, तो मैं अपना ये वीडियो बनाना बहुत सफल मानूंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो की पीडीएफ की अगर बात करूँ मैं तो इसको हमारे टेलीग्राम ग्रुप Rai Educational से जुड़कर प्रोवाइड वहाँ पे कर देंगे, तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप Rai Educational से जुड़ जाएगा। और जैसा लोगो बना है आर ए आई करके हमारे ये यूट्यूब चैनल पर, वैसे ही आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का भी लोगो मिल जाएगा, तो उससे आप ज्वाइन हो जाएगा। वहाँ पे हम सारे पीडीएफ नोट्स, सारी चीज़ें फ्री में अवेलेबल कराते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो मित्रों, अभी जस्ट जस्ट फ्यू सेकंड पहले मैंने अभी सरकारी रिज़ल्ट वेबसाइट आपकी देखी। मैं सर्व करता रहता हूँ सरकारी रिज़ल्ट, रोज़गार रिज़ल्ट या आपके रोज़गार समाचार पत्र, ताकि आप लोगों के लिए कोई भी टीचिंग एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई न्यूज़ लेकर आऊँ। और आज का दिन बहुत अच्छा था कि आप लोगों के लिए एक रिक्रूटमेंट मुझे दिखी और बहुत खुश हूँ मैं। एप्लीकेशन आपकी अगर डेट बात करूँ तो ये आर्मी स्कूल की है, A W E S A W E S यानी आर्मी वेलफेयर एजुकेशन सोसाइटी की तरफ से आर्मी स्कूल TGT, PGT और पीआरटी की रिक्रूटमेंट है। एप्लीकेशन आपका एक सितंबर से स्टार्ट हो गया और लास्ट डेट आपकी बाईस सितंबर है, यानी लगभग आपको बीस दिन मिले हैं, इक्कीस दिन मिले हैं। और इसी में आपके अक्टूबर में एडमिट कार्ड आ जाएंगे और रिज़ल्ट आपका लगभग आपके नवंबर में आ जाएंगे। तो यानी कि एग्ज़ाम डेट आपकी उन्नीस और बीस अक्टूबर है। आपके पास समय बिल्कुल भी नहीं है, तैयारी जोरों शोरों से रखिए। एग्जामिनेशन फ़ीस की बात करूँ तो जनरल और ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए भी पाँच सौ रुपये है इसमें फ़ीस।
आगे बात करते हैं कि एज लिमिट क्या है। तो एक अप्रैल 2020 तक फ्रेश कैंडिडेट जो बिलो 40 साल से हैं उनके लिए, और फॉर एनसीआर स्कूल टीजीटी और पीआरटी आपके उनतीस साल से कम और पीजीटी बिलो 36 साल, और फॉर एक्सपीरियंस कैंडिडेट उनके लिए सत्तावन साल तक है और एज रिलैक्सेशन आपके एज पर रूल्स होंगे। एग्जामिनेशन सेंटर्स यहाँ पे पूरे दिखे हैं, जिसमें से इलाहाबाद भी है जो प्रयागराज आप जानते हैं, कानपुर है, आगरा है, वाराणसी है, गोरखपुर है, लखनऊ है, मेरठ है, बरेली है, नोएडा है, दिल्ली है, झांसी है, देहरादून है, जयपुर है, जबलपुर है, भोपाल है और सारे एग्जामिनेशन सेंटर उसकी पूरी लिस्ट है हमारे पीडीएफ में, तुम्हारे टेलीग्राम ग्रुप से जरूर ज्वाइन हो जाएगा। और एक दो एक दो हज़ार पोस्ट नहीं है यहाँ पे, टोटल आठ हज़ार पोस्ट हैं। बहुत बड़ी वैकेंसी है मित्रों, बहुत ज़्यादा। डी ट्रिपल एस बी की अगर कंपैरिजन करूँ मैं तो डी ट्रिपल एस में लगभग छः सौ संतानवे या कुछ सात सौ के लगभग पोस्ट हैं आपकी। उसी में मारा मारनी करनी है, उसी में बीएड वालों को भी बाहर आ, अभी तक का जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है बीएड वालों को बाहर किया गया है। हालांकि बाद में क्योंकि पिछले साल के कंपेरिजन में एनसीटी की गाइडलाइन के अनुसार उनको बाद में सम्मिलित किया गया है, लेकिन अभी फ़िलहाल तो बीएड वालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी वैकेंसी है ये। और देख सकते हैं पीजीटी में कितनी वैकेंसी है, टीजीटी में कितनी वैकेंसी है, और पीआरटी में अगर मैं क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो मैंने क्वालिफिकेशन जैसे देखा मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई। यहाँ लिखा हुआ graduate with BEd, graduate with BEd या दो ईयर डिप्लोमा या चार साल इंटीग्रेटेड कोर्स, यानी आप बीएड हैं ग्रेजुएशन के बाद, या आप डीएलएड हैं या दो साल का जो डिप्लोमा कोर्स जिसको पहले बीटीसी बोलते थे यूपी में, बाकी आप डीएड हो अलग अलग एमपी डीएड हो, कहीं से भी हो, किसी राज्य से भी, या आपने चार साल का integrated course B L Ed किया हो तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं पीआरटी में। बाकी तो टीजीटी पीजीटी है ही। अब बात करते हैं इसकी डिटेलिंग की। तो इसको मैंने डाउनलोड कर लिया है पूरा पीडीएफ, लगभग दस पेज का पीडीएफ है और यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। There are एक सौ सैंतीस आर्मी स्कूल हैं पूरे कंटोनमेंट आपका एरिया जो होता है मिलिट्री स्टेशन का सारे इंडिया में, वहाँ वहाँ पे ये अवेलेबल हैं और ये सारे सीबीएसई के अंतर्गत आते हैं, सीबीएसई अकॉर्डिंग चलते हैं ये। और इसमें लगभग आपके अप्रॉक्सीमेटली आठ हज़ार टीचरों की वैकेंसी है। Out of this a large number get turned over every year due to various reason. बहुत बहुत मतलब हर साल ये चेंज होते रहते हैं, इस वजह से बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे इसमें इंटरव्यू प्रोसेस भी है आगे, और एग्जामिनेशन कंडक्ट आपका टीचिंग होगा पहली बात स्टेज वन में आपका जो एग्ज़ाम, फिर उसके बाद स्कोर कार्ड के बेसिस पे आपका इसके बाद इंटरव्यू सेकंड बेसिस पे होगा, फिर थर्ड में आपका एवोल्यूशन होगा, टीचिंग स्किल और कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी का जो होता है वो एग्ज़ाम होगा। अब यहाँ पे बात कर लूँ अगर मैं आ, क्या है क्वालिफिकेशन, मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, यहाँ पे देख सकते हैं आप। अगर आप पीजीटी के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, पचास प्रतिशत मार्क्स होनी चाहिए, बीएड आपका होना चाहिए, पचास परसेंट उसमें भी मार्क्स होना चाहिए आपका। टीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं आप तो ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए पचास प्रतिशत मार्क के साथ, और यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, स्टार लिखा हुआ है कि a post graduate with less than fifty percent marks in graduation but more than fifty marks in post graduate will be subject applied for the shall will be eligible. यानी कि जो मित्र टीजी, देखिए यहाँ पे टीजीटी वालों के लिए भी खुशखबरी है कि जो टीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं लेकिन उनका ग्रेजुएशन पचास परसेंट से कम है, लेकिन उन्होंने पीजी किया है लेकिन टीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, अगर उनका पीजी में पचास परसेंट से ज़्यादा है तो पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए टीजीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और बीएड में भी आपका पचास परसेंट होना चाहिए। और आप पीआरटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ग्रेजुएशन के साथ आपका मिनिमम पचास परसेंट होना चाहिए, या तो आपने बीएड किया हो, दो ईयर का डिप्लोमा किया हो, या चार साल का इंटीग्रेटेड कोर्स जो है उसमें पचास परसेंट आपका होना चाहिए। तो बहुत अच्छी क्वालिफिकेशन है यहाँ पे और उम्मीद है कि बहुत लोग इसके लिए अप्लाई करेंगे और बहुत ज़्यादा कैंडिडेट इसमें सक्सेसफुल होंगे, उम्मीद तो मेरी यही है। और यहाँ पे ये देख सकते हैं एज रिलैक्सेशन का पाँच साल का जो फ्रेश कैंडिडेट को मिलता है, जिसके पास पाँच साल से कम है एक्सपीरियंस उनके लिए है ये, उनके लिए बिलो चालीस साल का उनको होना चाहिए। और in in the case of Delhi school TGT PGT should be उनतीस साल से कम या पीजीटी हो तो छत्तीस साल से कम। बाकी इसके अलावा मैंडेटरी जो है यहाँ पे सीटेट या टेट आपके लिए मैंडेटरी नहीं है आ, आपके एग्ज़ाम में अपीयर होने के लिए, लेकिन CTET TET conduct by central is mandatory for appointment of TGT PRTs, यानी टीजीटी और पीआरटी आपके इंटरव्यू के बाद जब अपॉइंटमेंट आपका लेटर मिलेगा तो उसमें आपके लिए एलिजिबल, यानी ऑनलाइन एग्ज़ाम में आप जाते हैं तब तक तो एलिजिबल नहीं है, लेकिन जैसा कि कहा गया है कि सारे नॉर्म्स आपके एक अप्रैल 2020 तक कंप्लीट चाहिए, यानी इसके पहले जैसे आप अभी दिसंबर का देंगे सी टेट या आप ही यूपी टेट या जो भी देंगे, तो अगर उसमें भी आप एलिजिबल हो जाते हैं तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे। यानी अभी तक अगर, अगर आपके पास नहीं है फुलफिल तो आप लास्ट डेट तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और फुलफिल अपनी क्राइटेरिया पूरा कर सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि एग्ज़ाम का क्या फॉर्मेट रहेगा आपके रिटन एग्ज़ाम का। तो पहले पीआरटी पे फोकस करते हैं क्योंकि मैक्सिमम कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करते हैं। तो पीआरटी का क्या रहता है पार्ट ए में, बाकी पार्ट बी तो वहीं रहता है। पार्ट ए यहाँ पे आपका नब्बे नंबर का है, नब्बे मिनट आपके लिए दिए जाएंगे, ऑब्जेक्टिव रहता है पीआरटी का। लेकिन अगर यहाँ पे मैं बात करूँ टीजीटी पीजीटी के लिए तो यहाँ पे दो पार्ट रहते हैं, पार्ट ए और पार्ट बी। नब्बे नब्बे के टोटल एक सौ अस्सी मिनट दिए जाते हैं आपके लिए, नब्बे नब्बे प्रश्न होते हैं, एक सौ अस्सी प्रश्न होते हैं, एक सौ अस्सी मिनट आपके दिए जाते हैं। यहाँ पे सारी चीज़ें मेंशनड हैं। और score will be normalise, hundred के बेसिस पे स्कोर नॉर्मलाइज किया जाएगा। और यहाँ पे निगेटिव मार्किंग है, एक चौथाई मार्किंग निगेटिव मार्किंग है। और आपको कम से कम पचास प्रतिशत अंक इस एक हर एक पार्ट में पाना होगा। यहाँ पे देखिए पार्ट वाइज आपके पास होना है, ये ध्यानपूर्वक सारी चीज़ें पढ़ लीजिएगा। फ़ीस आपकी पाँच सौ रुपये जो नॉन रिफंडेबल है। और रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, आप इसके लिए जा सकते हैं और रजिस्टर्ड अपने आप को कर सकते हैं। और बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। रजिस्ट्रेशन का क्या है, रजिस्ट्रेशन आपकी एक तारीख से शुरू है, लास्ट डेट आपकी बाईस तारीख है।
बाईस सितंबर, तो लास्ट डेट से पहले ही कर लें क्योंकि लास्ट डेट पे कभी कभी प्रॉब्लम फेस होने लगती है। एग्ज़ाम आपका उन्नीस और बीस अक्टूबर को है, यानी एक महीने बाद है आपके एग्ज़ाम, और रिज़ल्ट आपका तीस अक्टूबर तक आ जाएगा, यानी दस दिन में आपका रिज़ल्ट भी आ जाएगा। तो बहुत फास्ट ये वैकेंसी है और उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आ रहा होगा। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करिए, क्योंकि मुझे बहुत खुशी है कि आपके बीच में इतनी अच्छी भर्ती के बारे में मैं आप लोगों से डील कर रहा हूँ। तो उम्मीद है कि इसको शेयर बहुत ज़्यादा करेंगे आप और ज हर एक व्यक्ति तक पहुँचाएंगे जिसको इसकी ज़रूरत है, जो चाहते हैं कि उन्होंने शिक्षण योग्यता प्राप्त की है लेकिन वो नियुक्त नहीं है कहीं, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मित्रों। तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कितनी खुशी मिली है इस वैकेंसी को देखकर। तो तैयारी में लग जाइए, हम आपके लिए पूरी मैथ्स की कंप्लीट कर चुके हैं, पेडागॉजी पूरी कंप्लीटेड है और रीजनिंग पर डे हम लोग अपलोड कर रहे हैं। बाकी ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, इन्वायरमेंट हो गया, जो भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें अवेलेबल हैं और ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे लिस्ट ऑफ आर्मी स्कूल हैं, टोटल एक सौ सैंतीस स्कूल हैं पूरे ऑल ओवर इंडिया में, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसकी पूरी लिस्ट मैंने अवेलेबल करा दी है। एपीएस इलाहाबाद में भी, यहाँ पे इलाहाबाद ओल्ड कैंट में भी, वाराणसी में भी है। इधर आसपास के ज़िलों की मैं तीन बता दे रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं आप, APS army public school Allahabad, army public school old cantt Allahabad और आर्मी पब्लिक स्कूल वाराणसी, ये तीन दो ज़िलों में है। बाकी आप अपने ज़िलों के हिसाब से यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट कौन कौन से हैं, टीजीटी पीजीटी के लिए यहाँ पे अवेलेबल है, सारी चीज़ें मेंशनड हैं। मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या क्या चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशनड हैं, आप ज़रूर देख लीजिएगा। पीडीएफ ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम ग्रुप से। और आ, बस यही है कि आपको बेस्ट ऑफ लक कहना चाहता हूँ कि आप लोग इसके लिए एलिजिबल हैं और इसके लिए ज़रूर अप्लाई कर लीजिएगा मित्रों। यहाँ पे देखिए पीआरटी का तो मैं खुश हूँ क्योंकि पीआरटी मैक्सिमम कैंडिडेट रहेंगे। यहाँ पे बीएड भी मेंशनड है, चार साल का आपका इंटीग्रेटेड कोर्स है और दो साल का आपका डिप्लोमा कोर्स है, यानी डीएलएड या जो पूरा नाम बीटीसी था। एग्जामिनेशन सेंटर टोटल चौहत्तर हैं ऑल ओवर इंडिया में, जिसमें इलाहाबाद और वाराणसी भी है। तो आपके लिए खुशी की बात है, आप प्रयागराज में हैं तो आप इसके लिए ज़रूर अप्लाई करिएगा। बाकी मैक्सिमम शेयर कर दीजिए ऑल ओवर इंडिया में, कम से कम मैक्सिमम स्ट्रेंथ में ये अभ्यर्थी पहुँचे इसके लिए, और जो वैकेंसी है उसमें आप ज़रूर चयनित हो। बाकी इसके अलावा कोई भी क्यूरी हो ज़रूर कमेंट करिएगा और सारी डिटेल नोटिफिकेशन पीडीएफ ज़रूर पढ़ लीजिएगा। Thank you so much, best of luck.